नमस्कार दोस्तो दोस्तो स्वागत एक बार फिर से मेरे चैनल एंड गुरूप में दोस्तो जेवर एरपोर्ट की एक लेटेस्ट खबर आईए और इसको मैं आपके पास तक सेर कर रहा हूं तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए तो चलिए बात करते हैं जेवर एरपोर् की जो तैरी चल लएती वो इसी सप्ता जारी हो जाएगी और इसमें और भी जानकर ये दोस्तो तो बने रही है हमारे साथ जागरंड संबादाता ग्रेटर नौड़ा जेवर इंटरनेशनल एरपोर्ट के लिए बिड इसी सप्ता जारी हो सकती है मुक्य मंत्री योगियर द भूसित हो जाएगा चुनावी फायदा लेने के लिए जेवर इयरपोर्ट का सिलन्यास मार्च के पहले सप्ता में कराने का जन्पिर्थी निदी पिर्दे सरकार से आग्रे कर चुके हैं पिर्देश कैमिनेट से मंजूरी के बाद जेवर इयरपोर्ट के बिड डॉकुमेंट को केंद सरकार के पास परिक्षण के लिए बेजा गया था इसके परिक्षण का कारे लगबग पूरा हो चुका है इसलिए एयरपोर्ट की बिड इसी सप्ता जारी होने की पूरी संभावना है बिड जारी होने के दिन से 6 माह के लिए मानने रहेगी इस दोरान लोकसवा चुनावों की प्रक्रियावी पूरी हो जाएगी बिड जारी कराने से पहले इस पर परियोजना निगरानी एबम क्रियानवयन समिती की सेहमती ली जाएगी इसके बाद मुक्यमंत्री योगिय अधितनात के अनुमोधन के लिए रखा जाएगा प्रदेश कैमिनेट पूर में ही मुक्यमंत्री को जेवर एरपोर्ट सम्मंदी नर्णे के लिए अधिकरित कर चुकी है जमीन अधिकरण के लिए पिरसासन बुद्वार से आपत्ति निस्तारण करेगा मंगलवार को भी प्रवावित गाओं के ग्रामीडों की आपत्ति दर्ज की गई ग्रामीडों ने मुआपजा, पुनर्वास और व्यवस्तापन को लेकर आपत्ति दर्ज कराई है 23 फरवरी को दो गाओं का अबाड घुसित हो जाएगा इसके साथ ही मुआपजा बित्रण वा जमीन पर कब्जा लेने का कार्या सुरू होगा जिला परसासन, आर्टी जी एस से किसानों के खाते हैं मुआपजा धनरासी भेजेगा तो दोस्तों देखी ये जानकारी थी जेवर एरपोर्ट की और इसमें कौन-कौन से गाओं को दो गाओं को जो 23 फरवरी को अबाड घुसित होगा और इसमें क्या-क्या बेवस्ता चल लेएं दोस्तों क्या-क्या त्यारी चल लेएं सारी जानकारी थी इस वीडियो में तो दोस्तो आसा करता हूँ कि आपको यह जानकर यह अच्छी लेगी होगी तो आप इसको जाद जादा सेर करिए और इस वीडियो को लाइक करिए धन्यबाद दोस्तो